Hello student, welcome to Success Mantra Education. मेरा नाम है राजेश कुमार और स्वागत है आप सभी का हमारी free video coaching classes. So student, सबसे पहले आप सभी का शुक्रिया 1000 सब्सक्राइबर के लिए। आज जो हमारे वीडियो का टॉपिक है वो है 1000 मोस्ट जनरल साइंस क्वेश्चन सीरीज़ का पार्ट टू है ये हमारा। तो आज हम इसमें डिस्कस करेंगे जनरल साइंस के कुछ most important questions with pictures के साथ। और इस वीडियो के अंदर हम जितने भी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे उसका वीडियो का पीडीएफ, इस वीडियो का पीडीएफ जितने भी इस क्वेश्चन वीडियो में डिस्कस किए जाएंगे उन सभी का पीडीएफ लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। तो आप प्लीज़ अगर आप इन क्वेश्चनों का पीडीएफ चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक कर कर आप पीडीएफ फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं। क्लियर? तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सो, जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो है in which state is the Guru Shikhar peak located. Clear? तो आप सभी जानते हैं, बहुत ही पुराना क्वेश्चन है ये, बहुत फेमस क्वेश्चन है। तो जो आपका गुरु शिखर पीक कहाँ है वो है राजस्थान के अंदर। क्लियर? तो इसी तरह इंपॉर्टेंट कुछ important peaks, another important peaks जो कि इंडिया में सिचुएटेड हैं, जो बार बार आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं कि जैसे आपका Kanchenjunga peak. Clear? So Kanchenjunga peak India में, जिसकी ऊंचाई है 8586 मीटर। और फिर इसके बाद आता है नंदा देवी। नंदा देवी कहाँ पर है? उत्तराखंड में, और इसकी जो ऊंचाई है वो है आपकी 7816। तो इसके नीचे कुछ इंपॉर्टेंट लिखे हुए हैं और पीक्स जो आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। क्लियर? नेक्स्ट है आपका what is the length of India's coast line. Clear? India की जो टोटल कोस्ट लाइन है उसकी लेंथ अराउंड 7500 किलोमीटर है। क्लियर? तो आपसे एग्जाम में इससे रिलेटेड क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जो पहला क्वेश्चन बार बार रिपीट किया जाता है एग्जाम में इससे रिलेटेड कि कौन सा ऐसा राज्य है जिसकी सबसे लंबी कोस्टल बाउंड्री है, तो वो है आपका गुजरात। क्लियर? तो वो है आपका गुजरात। क्लियर? और भारत के कितने ऐसे राज्य हैं जिनका कोस्टल एरिया है, तो ऐसे कुल 9 राज्य हैं भारत के जिनका कोस्टल एरिया है, और 4 ऐसी यूनियन टेरिटरी हैं जो सी के साथ लगती हैं। क्लियर? क्लियर? ओके। नेक्स्ट है आपका which is the strait connecting Arabian Sea and the Bay of Bengal. Clear? आपके एग्जाम में कभी कभार स्ट्रेट से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। क्लियर? तो मैंने इस क्वेश्चन के अंदर, इस पिक्चर के अंदर लगभग जो इम्पोर्टेंट स्ट्रेट हैं आपकी वो सारी मैंने इसके अंदर लिख दी हैं। तो जो आपको अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल को जो स्ट्रेट अलग करती है उसका नाम है पल्क स्ट्रेट। क्लियर? और कुछ इंपॉर्टेंट्स जो कि मैंने इस टेबल में डाली हुई हैं कि डंकन पासेज, जो डंकन पासेज है आपका वो बे ऑफ बंगाल और अंडमान सी को ज्वाइन करता है और वो Rutland island of Great Andaman and Little Andaman को सेपरेट करता है। और इसी तरह आपकी 10 डिग्री चैनल वो आपकी बे ऑफ बंगाल और अंडमान सी को ज्वाइन करती है और वो लिटिल अंडमान तथा कार निकोबार आइलैंड को सेपरेट करती है। क्लियर। और इसी तरह आपकी इंपॉर्टेंट बास स्ट्रेट जो आपकी Great Australian Bight and Tasman Sea को ज्वाइन करती है और Tasman Tasmania island and mainland Australia को आपस में अलग करती है। ठीक है, जो कुछ इंपॉर्टेंट अनदर हैं वो आप वीडियो पॉज करके पढ़िएगा। नेक्स्ट है आपका in human body into which does the pancreas secrete its enzyme. Clear. तो आपको पता है कि जो ह्यूमन बॉडी में जो पेनक्रियाज होता है वो एंजाइम सीक्रेट करता है। क्लियर। तो वो जो एंजाइम सीक्रेट करता है वो ड्यूडोनियम के अंदर करता है। क्लियर। ड्यूडोनियम के अंदर वो एंजाइम सीक्रेट करता है। क्लियर। तो ड्यूडोनियम क्या होता है? जहाँ से आपका स्मॉल इंटेस्टाइन शुरू होता है। क्लियर। ये जैसा आप पिक्चर में देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है ये वाला ड्यूडेनियम ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन, जहाँ से आपका स्मॉल इंटेस्टाइन छोटी आंत शुरू होती है वो वाला पार्ट होता है आपका ड्यूडेनियम। क्लियर। और ये आप ये वाला जो ये वाला हिस्सा है ये, ये वाला ये आपका है पेनक्रियास। क्लियर। तो यहाँ से भी जितने एंजाइम सीक्रेट होते हैं पेनक्रियास से वो किसमें सीक्रेट किए जाते हैं आपके ड्यूडेनियम के अंदर। क्लियर। जैसे यहाँ दिखाया गया दिखाया गया है कि डाइजेस्टिव एंजाइम यहाँ लिखा हुआ है देखो। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका what does increase in carbon dioxide in atmosphere cause. तो आप सभी को पता है कि अगर हमारे एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होगी, क्लियर, तो उसकी वजह से क्या होगा, उसकी वजह से जो आपका टेम्परेचर होगा अर्थ का वो क्या करेगा, इंक्रीज करना शुरू करेगा। क्लियर। नेक्स्ट है आपका with rise of temperature what will be the surface tension of a liquid. तो आप सभी जानते हैं कि जो लिक्विड की सरफेस टेंशन होती है वो उसमें उपस्थित या उसमें प्रेजेंट मॉलिक्यूल में प्रेजेंट कोहेसिव फोर्स की वजह से होती है। क्लियर। तो जैसे आप वाटर को गर्म करते हो तो वो कोहेसिव फोर्स जो मॉलिक्यूल के बीच में होता है वो टूटने लग जाता है, तो जिसकी वजह से क्या होता है आपकी सरफेस टेंशन भी क्या होने लग जाती है, लिक्विड की कम होने लग जाती है। क्लियर। नेक्स्ट है आपका the salivary gland secrete saliva that contain which enzyme. तो जो आपका सलिवरी ग्लैंड है माउथ के अंदर जो सलीवा को सिक्रेट करता है, तो आपके सलीवा में कौन सा एंजाइम उपस्थित होता है, तो वो होता है पटाइलिन। क्लियर। और इसी तरह कुछ इंपॉर्टेंट हैं जैसे कि आपका पेप्सिन जो एंजाइम होता है वो स्टोमक के अंदर होता है, और जो आपका ट्रिप्सिन है वो आपका स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर होता है। नेक्स्ट है आपका which sugar is present in considerable amount in the blood. आप सभी को पता है कि आपके ब्लड में हमेशा ग्लूकोज का लेवल रहता है, ग्लूकोज प्रेजेंट रहता है। यदि आपके ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा ज़्यादा हो जाती है तो हम डायबिटीज़ का शिकार हो जाते हैं। क्लियर। तो एक कंसिडरेबल अमाउंट में हमेशा हमारे ब्लड के अंदर क्या रहता है, ग्लूकोज, जो कि हमारे शरीर को क्या देता है, एनर्जी देता है। नेक्स्ट है आपका which part of which part of human brain is the regulating centre for swallowing and vomiting. Clear. जैसा आप डायग्राम में देख सकते हैं, मेडुला ओब्लोनोगाटा। क्लियर, ये ब्रेन के एक पार्ट का नाम है जो क्या करता है, आपकी वोमिटिंग और स्वेलोइंग को कंट्रोल करता है। क्लियर, जैसा कि डायग्राम में दिखाया गया है। नेक्स्ट है आपका what is the main constituent of vinegar. Clear, so vinegar का मेन कंस्टिट्यूएंट या विनेगर में जो एसिड मौजूद होता है उसका नाम है एसेटिक एसिड। क्लियर, और इसी तरह इसी एसिड से रिलेटेड भी काफ़ी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो मैंने जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं वो इस टेबल के अंदर लिखे हैं। आपको पता है कि जो आपका सिट्रिक एसिड होता है तो वो हमेशा आपके जितने भी खट्टे फल होते हैं, क्लियर, उसमें पाया जाता है। क्लियर, तो सिट्रस फ्रूट हो गया आपका लेमन, ऑरेंज। क्लियर, और इसी तरह आपका टार्टरिक एसिड हो गया। टार्टरिक एसिड आपका ग्रेप्स, पाइनएप्पल, पोटैटोज, कैरेट्स के अंदर आपको मिलेगा। ऑक्सैलिक एसिड हो गया, ये भी इंपॉर्टेंट है, जो आपका टी, कोकाओ या फिर पेपर में पाया जाता है। बेंजोइक एसिड भी आपका इंपॉर्टेंट है, जो कि आपका क्रैनबेरीज, प्रून और प्लम्स के अंदर पाया जाता है। और लैक्टिक एसिड आपको पता ही कि जब आपकी बॉडी में मिल्क डाइजेस्ट होता है तो तब लैक्टिक एसिड बनता है। क्लियर, तो जो कुछ मैंने नहीं बोले तो आप वीडियो को पॉज करके आप उनको देखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये भी। नेक्स्ट है आपका which compound is used for writing on glass. तो ग्लास के ऊपर लिखने के लिए हम हाइड्रोजन फ्लोराइड का यूज करते हैं। Recoil of a gun is an example of which thing. So जैसे कि हम गोली चलाते हैं तो क्या होता है कि जो गन होती है वो एक फोर्स मारती है, पीछे की तरफ धकेलती है बॉडी को, ठीक है। तो उसे हम वो किसकी वजह से होता है, वो तो आपका कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम की वजह से। क्लियर। अब ये लीनियर मोमेंटम क्या होता है कि all the body have power of exerting a force on other body. Clear. तो इसी पावर की कैपेसिटी को जब हम मेजर करते हैं उसे हम लीनियर मोमेंटम बोलते हैं। क्लियर। सो ये आपका linear momentum, linear momentum, conservation of linear momentum का प्रिंसिपल है, ये आपका रॉकेट पर भी अप्लाई होता है। तो आपके एग्जाम में ऐसे भी पूछा जाता है कि रॉकेट में कौन सा प्रिंसिपल का यूज़ होता है, तो उसमें भी आपका आंसर होगा conservation of linear momentum. Clear. Next है आपका which destroy the toxic substance found in digested food. तो आप सभी को पता है कि जो आपका लिवर होता है बॉडी का, जो कि सबसे बड़ा ग्लैंड है, उसका क्या काम क्या होता है कि जो आप फूड खाते हो, क्लियर, तो उसमें जितने भी मिनरल्स विटामिन्स होते हैं उन सभी को वो स्टोर करके रखता है और फिर आगे आपके सभी बॉडी पार्ट में क्या करता है, वो ट्रांसफ़र करता है। क्लियर। और इस लीवर का दूसरा काम और क्या होता है कि जितना भी जो भी आपने फूड खाया है या फिर जो भी आपने कुछ पिया है, यदि उसमें कुछ टॉक्सिक एलिमेंट हैं तो उनको भी बाहर निकालना लीवर का ही काम होता है। क्लियर। नेक्स्ट है आपका which compound is commonly used as anti freeze in automobile radiator. तो ग्लिसरॉल को as a anti freeze use किया जाता है ऑटोमोबाइल रेडिएटर के अंदर। क्लियर। तो कुछ इंपॉर्टेंट अदर्स एंटी फ्रीज भी यूज़ किए जाते हैं ऑटोमोबाइल के अंदर, जिनका नाम है methyl alcohol, ethylene glycol, propylene glycol. Clear. और ये एंटी फ्रीज होता क्या है? Anti freeze an is an additive which lower the freezing point of water base liquid. Clear. Next है आपका which city will never get the vertical rays of the sun. आप देखिए डायग्राम को थोड़ा ध्यान से देखिए। क्लियर। तो गर्मी के महीने में, जून के महीने में, क्लियर, तो जो आपकी वर्टिकल रे होगी, क्लियर, ये जो आपका ये ऑर्बिट दिखाया गया है, ये देखिए आप ईस्ट से लेके वेस्ट तक का, तो इसके नीचे जितना भी रीजन होगा उस सभी पे हमेशा क्या होगी, वर्टिकल रे पड़ेगी। क्लियर। तो जब हम सर्दी की बात करेंगे 21 दिसंबर, तो आपका ऑर्बिट ऐसे चेंज हो जाता है, ये जैसे ये वाला ये ऑर्बिट हो गया आपका ईस्ट से वेस्ट, तो तो जो ये वाला रीजन होगा तो इसके ऊपर आपकी वर्टिकल रेज पड़ेगी। और आपको पता है कि जो आपका जम्मू एंड कश्मीर है वो कहाँ पर है, इंडिया के नॉर्थ में है। यहाँ देखिए नॉर्थ में है। क्लियर। तो नॉर्थ में कभी भी ना तो जून में और ना ही आपका सर्दी में, क्लियर, ना ही क्या होगा, सन की कभी वर्टिकल रेज पड़ेगी ही नहीं। तो श्रीनगर एक ऐसा है इंडिया के अंदर जहाँ पर सन की कभी वर्टिकल रेज नहीं पड़ती। नेक्स्ट है आपका asteroid have their orbit between which planet. Clear. तो एस्टेरॉयड बेल्ट आपको पता है किन दो प्लेनेट के बीच में लाई करती है, वो करती है ऑर्बिट ऑफ मार्स और ऑर्बिट ऑफ जुपिटर के बीच में, जैसा कि डायग्राम में दिखाया गया है एस्टेरॉयड बेल्ट। नेक्स्ट है आपका which what is ready what is the ready source of energy available for athletes. So सबसे आसान जो एनर्जी का सोर्स होता है एथलीट के लिए वो होता है कार्बोहाइड्रेट। क्लियर। तो कार्बोहाइड्रेट क्या होता है, is a biological molecule consisting of carbon, hydrogen and oxygen. जो आपका कार्बोहाइड्रेट होता है वो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन से बना होता है, तो जिसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात टू रेशो वन होता है। क्लियर। तो अब कार्बोहाइड्रेट को डिवाइड किया गया है कुछ क्लासेस के अंदर, जैसे कि मोनोसैकेराइड, डाइसैकेराइड, ओलिगोसैकेराइड, पॉलीसैकेराइड। अब ये मोनोसैकेराइड क्या होते हैं? तो जो कार्बोहाइड्रेट जिनको बनने के लिए सिंगल यूनिट शुगर चाहिए उन्हें हम मोनोसैकेराइड बोलते हैं। क्लियर। और जो दो मोनोसैकेराइड यूनिट का यूज़ करके जो कार्बोहाइड्रेट बनता है उसे हम डाइसैकेराइड बोलते हैं। क्लियर। और दो से लेके दस तक मोनोसैकेराइड यूनिट को अगर आप जोड़ोगे तो जो कार्बोहाइड्रेट बनेगा उसे हम ओलिगोसैकेराइड बोलते हैं, उसे हम ओलिगोसैकेराइड बोलते हैं। और 10 से ज़्यादा जितने भी मोनोसैकेराइड यूज़ करके जो कार्बोहाइड्रेट बनेगा उसे हम पॉलीसैकेराइड बोलते हैं। क्लियर। तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आता है इससे कि आपको ऐसे दे दिया जाएगा, या तो ग्लूकोज ऐसे पहले तीन दे दिए जाएंगे मोनोसैकेराइड में से और फोर्थ दे दिया जाएगा आपको डाइसैकेराइड में से, या फिर इसका उल्टा। तो आपसे पूछेगा बताओ इसमें से मोनोसैकेराइड कौन सा है या डाइसैकेराइड कौन सा है या फिर ओलिगोसैकेराइड कौन सा है या फिर पॉलीसैकेराइड कौन सा है। क्लियर। नेक्स्ट है आपका which is a form of heat diseases in which blood supply to the heart is inadequate. तो जब आपका हार्ट खुद को ही, खुद की ही मसल को ही खून नहीं पहुंचा पाता तो उस टाइप को हम क्या बोलते हैं? एंजीना। एंजीना बोलते हैं हम ऐसी डेफिशिएंसी, ऐसी डिसीज़ को। क्लियर। तो जैसे कि डायग्राम में दिखाया गया है एंजीना के टाइप्स। क्लियर। नेक्स्ट है आपका which material is suitable for water purification. Clear. तो जियोलाइट्स होते हैं आपके जो वाटर प्यूरिफिकेशन के लिए सुटेबल होते हैं। क्लियर। तो क्योंकि जो जियोलाइट का जो स्ट्रक्चर होता है वो माइक्रोपोरस क्रिस्टलाइन टाइप का होता है ये। क्लियर। और ये जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है जिलो zeolites are microporous aluminosilicate minerals commonly used as commercial absorbent and catalyst. Clear. और zeolites were introduced in 1954 as adsorbent for industrial separation and purification because of their unique porous properties. Next है आपका which chemical is used in foam fire extinguisher. Clear. तो जो आपके फोम टाइप के फायर एक्सटिंग्विशर होते हैं उसमें एल्युमिनियम सल्फेट का यूज़ किया जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं डायग्राम में एल्युमिनियम सल्फेट, और इसका जो केमिकल फॉर्मूला है वो है आपका A L two S O four three. Next है आपका which gland disappear during old age. Most important question है ये भी। तो ह्यूमन की बॉडी में सिर्फ थाइमस ही एक ऐसा ग्लैंड है जो समय के साथ, उम्र बढ़ने के साथ साथ एक टाइम पे जाके क्या हो जाता है, डिसअपियर हो जाता है। क्लियर। तो इस थाइमस का काम क्या होता है? पहली बात तो आप इसकी पोजीशन देखिए, थाइमस की पोजीशन कहाँ पर है ये देखिए। थाइमस ये वाला जो आपका है, ये वाला हिस्सा, ये इधर सेपरेट करके दिखाया गया है, ये सारा आपका क्या है, थाइमस है। क्लियर। इसका काम क्या होता है, ये टी लिम्फोसाइट या फिर कहो आप टी बीटा सेल को सिक्रेट करता है। क्लियर। वो जो ये टी लिम्फोसाइट या फिर टी बीटा सेल होते हैं ये एक प्रकार के वाइट ब्लड सेल हैं। और आपको पता है कि जो वाइट ब्लड सेल होते हैं वो बॉडी में किस काम आते हैं, बॉडी की इम्यूनिटी को कायम रखने के लिए। क्लियर। तो जो आपका थाइमस भी होता है वो बॉडी की इम्यूनिटी को कायम रखने में हमारी मदद करता है। क्लियर। तो जब आदमी लगभग 75 साल का हो जाता है तो तब ये आपका थाइमस घटकर सिर्फ 6 ग्राम का रह जाता है। क्लियर। नेक्स्ट है आपका, in a P type semiconductor which are the major charge carrier. Clear. तो सबसे पहले सेमीकंडक्टर क्या होता है? Semiconductor is a substance usually a solid chemical element और compound that can conduct electricity under some condition but not others, making it a good medium for control of electric current. अब जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं कि जो आपके पी टाइप के सेमीकंडक्टर होते हैं उनमें हमेशा एक्स्ट्रा होल होते हैं। ज़्यादातर जो आपकी एनर्जी होती है किसमें होती है, hole, extra hole energy levels. Clear. और जो आपके एन टाइप के होते हैं सेमीकंडक्टर उनमें हमेशा क्या होते हैं, extra electron energy levels. Clear. Next है आपका, which harmful element tobacco exist in tobacco. तो आपको पता है टोबैको के अंदर क्या होता है, निकोटीन, आप एड वगैरह में भी देखते होंगे, जो हमारी बॉडी को क्या करता है, नुकसान करता है, और ये टोबैको में प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट है आपका, during electrolysis which the species are discharged at cathode. तो इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस में कैटायंस होते हैं जो आपके कैथोड पे डिस्चार्ज होते हैं, जैसे कि आप डायग्राम में देख सकते हैं। नेक्स्ट है आपका, which gland is situated beneath the brain and whose over secretion produce giant size children. जैसे कि आप कभी टीवी में देखा होगा कि कुछ लड़के होते हैं, कुछ लड़कियां होते हैं कि अपने साइज से ज़्यादा ही कुछ लंबे हो जाते हैं हाइट वगैरह में, तो वो किसकी वजह से होता है? वो अगर आपका पिट्यूटरी ग्लैंड जो आपके हार्मोन सिक्रेशन है उनको कंट्रोल नहीं कर पाता और वो बार बार सिक्रेट होते रहते हैं, तो उसकी वजह से क्या होता है, जियांट चिल्ड्रन बोल देते हैं हम जिनको पैदा होते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा हाइट वाले। क्लियर। तो जो आपका पिट्यूटरी ग्लैंड को हम मास्टर ग्लैंड भी बोलते हैं, क्यों? क्योंकि ये मोस्ट ऑफ एंडोक्राइन ग्लैंड होते हैं जो उनको फंक्शन करता है, उनको कंट्रोल करता है, इसीलिए पिट्यूटरी ग्लैंड को मास्टर ग्लैंड भी बोला जाता है, जैसे कि आप डायग्राम में देख सकते हैं। क्लियर। नेक्स्ट है आपका, what is the SI unit of Young modulus of elasticity. तो SI unit of Young modulus of elasticity होता है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। और ये यंग मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी होता क्या है? Is a measure of a stiffness of an elastic material. It is used to describe the elastic property of object. आप सिंपल वे में ऐसे रखिए, याद, इसे ऐसे याद रखिए कि it is used to describe the elastic property of objects.
नेक्स्ट है आपका in which antibody formation takes place. तो जो आपके एंटीबॉडीज होते हैं, अब एंटीबॉडीज क्या होते हैं भैया आपके? Antibodies also known as immunoglobulin is a large, ये वाई शेप के प्रोटीन होते हैं, क्लियर, जो मेनली आपके ब्लड के प्लाज्मा पार्ट के अंदर प्रोड्यूस होते हैं, clear, and used by the immune system to neutralise pathogen such as bacteria and virus. Clear. तो जो आपके एंटीबॉडीज होते एंटीबॉडी होते हैं वो ब्लड प्लाज्मा के अंदर बनते हैं, जैसे कि आप डायग्राम में देख सकते हैं। नेक्स्ट है आपका non stick cooking utensil are coated with which metal. आप सभी को पता है, बार बार ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जा चुका क्वेश्चन है। तो जो आपके नॉन स्टिक पैन होते हैं, जो भी आपके यूटेंसिल होते हैं, उन सभी को टेफ्लॉन से कोटेड किया जाता है। क्लियर, उन सभी को टेफ्लॉन से कोट किया जाता है। क्लियर, यहाँ पे आप टेफ्लॉन के स्ट्रक्चर देख सकते हैं। नेक्स्ट है आपका who is known as a father of taxonomy. तो फादर ऑफ टेक्सोनोमी बोला जाता है लिनियस को। क्लियर, इसी तरह इसी से रिलेटेड बायो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप देखेंगे जब आप बायो पढ़ेंगे पढ़ेंगे तो father of botany, father of botany बोला जाता है थियोप्रेटस को, फादर ऑफ जूलॉजी बोला जाता है अरिस्टोल को, और फादर ऑफ बायोलॉजी भी बोला जाता है अरिस्टोल को। क्लियर, नेक्स्ट है आपका which nutrient are most likely to be affected by food processing and storage. आप सभी को पता है कि यदि हम ज़्यादा टेम्परेचर पर खाना बनाते हैं या फिर ज़्यादा दिनों तक खाने को स्टोर करके रखते हैं तो उसमें मौजूद जो विटामिन्स होते हैं, वो मिनरल्स होते हैं, वो क्या हो जाते हैं, घट जाते हैं, कम हो जाते हैं। क्लियर, नेक्स्ट है आपका when there is a no external force the shape of liquid drop is determined by. Clear, आप सभी को पता है कि जो हम पानी की ड्रॉप होते हैं उसे हमेशा हम as a spherical use spherical form assume करते हैं, क्योंकि जो स्फेरिकल फॉर्म होती है, स्ट्रक्चर होता है, उसका जो कॉन्टैक्ट एरिया होता है वो बहुत ज़्यादा कम होता है, कॉन्टैक्ट सरफेस एरिया होता है बहुत ज़्यादा कम होता है। क्लियर, तो यहाँ पे है कि what when there is a no external force the shape of liquid drop is determined by, तो surface tension of the liquid. When pressure exerted on enclosed liquid or gas at rest is transmitted equally in all direction is in accordance with. तो आप सभी को पता है कि जो पास्कल लॉ होता है कि जैसे यहाँ पे एक हाइड्रोलिक लिफ्ट का एग्जांपल दिखाया गया है कि जैसे कि आप इस वाले पार्ट पे अगर आप फोर्स अप्लाई करते हो, क्लियर, अगर आप इस वाले पार्ट पे वन न्यूटन का फोर्स अप्लाई करते हो तो जो वो फोर्स क्या होगा, इस वाटर पे लगेगा, ये जो आपका फ्लूइड है इसके अंदर इस पे लगेगा, तो इनके मॉलिक्यूल से ट्रांसफ़र होकर वो फोर्स कहाँ पर लगेगा, यहाँ पर, और इससे क्या होगा, जो ये वाला पार्ट होगा आपका ऊपर मूव करेगा, और यहाँ पर देखो आउटपुट कितने फोर्स की आएगी, यहाँ पर आपकी आउटपुट आएगी 15 न्यूटन की। क्लियर, तो आपका जो पास्कल लॉ होता है वो किसमें यूज़ होता है आपका? हाइड्रोलिक्स ब्रेक्स हो गया, हाइड्रोलिक लिफ्ट हो गया। क्लियर? ये सारे जो एग्जाम्पल हैं किसके हैं? पास्कल लॉ के। नेक्स्ट है आपका in the visible spectrum the colour having the shortest wavelength. Clear? मैंने जैसे आपके पिछले वीडियो में डिस्पर्जन ऑफ लाइट बताया था कि जब वाइट रे प्रिज्म से गुजरेगी तो वो सात कलरों में डिवाइड होती है। क्लियर? उसे हम कैसे याद रखते हैं? विबग्योर के नाम से। ठीक है, तो जब आप वी से लेके आर तक जाओगे, ठीक है, जब आप वी से लेके यहाँ देखो, आप लास्ट में देखो वी है ना, वी से लेके ऊपर आप आर तक जाओगे तो यहाँ पे देखो आप ये लैम्डा आपकी वेवलेंथ है, वेवलेंथ क्या हो रही है आपकी? इंक्रीज हो रही है। क्लियर? तो वी से लेके आर तक जाओगे तो आपकी वेवलेंथ क्या हो रही है? इंक्रीज हो रही है। तो सबसे कम वेवलेंथ किसकी होगी? वायलेट की। और सबसे ज़्यादा वेवलेंथ किसकी होगी? रेड की। क्लियर? और जब बात आएगी फ्रीक्वेंसी की, क्लियर, तो जो आपकी वायलेट कलर की लाइट होगी उसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा होगी और जो आपकी सबसे एंड में होगी आर रेड, उसकी फ्रीक्वेंसी सबसे कम होगी। क्लियर? नेक्स्ट है आपका when salt is properly mixed with ice the melting point of ice. आपको पता है कि जो जब हम साल्ट को बर्फ़ के अंदर मिला देते हैं तो उसकी वजह से उसे क्या हो जाता है, जो उसका मेल्टिंग पॉइंट है वो इंक्रीज हो जाता है। क्लियर? तो बर्फ़ को पिघलने में थोड़ा ज़्यादा समय लगता है। नेक्स्ट है आपका in a plane mirror the distance of an of an image is the. आप सभी को पता है कि जो प्लेन मिरर होता है आप उसमें अपना इमेज देखते हो तो आपके बीच में और उस मिरर के बीच में जितना डिस्टेंस है उतना ही डिस्टेंस आपका आपकी इमेज और उस मिरर के बीच होता है। क्लियर? ये प्रॉपर्टी होती है प्लेन मिरर की। नेक्स्ट है आपका the mirror used in motor vehicle near the driver seat is. Clear? तो जो आपका रियर व्यू मिरर होता है ड्राइवर की सीट के राइट हैंड साइड में या फिर आपके लेफ्ट हैंड साइड में, क्लियर, जो मिरर होते हैं दो, उन उनमें कौन सा लेंस यूज़ किया जाता है? कन्वेक्स मिरर बोलते हैं उनको, कन्वेक्स मिरर यूज़ किया जाता है उनमें। नेक्स्ट है आपका if a wire is stretch to make its length three times it resistant will become. आप जैसे यहाँ देख सकते हैं कि जो आपका रेजिस्टेंस होता है वो डायरेक्टली किसके प्रोपोर्शनल है? लेंथ के, और इन्वर्सली किसके है? एरिया के। तो जब आप वायर की लेंथ थ्री टाइम्स इंक्रीज कर दोगे तो एल आपका क्या हो गया? पहले से थ्री एल हो गया, और जो आपका एरिया हो जाता है वो वन बाई थर्ड हो जाता है। क्लियर? तो जो आपका अब एरिया होगा तो वो कितना होगा? पहले वाले से वन बाई थर्ड, यानी कि वन बाई थर्ड ए। तो यहाँ पे थ्री एल रखोगे, यहाँ पे वन बाई थर्ड ए रखोगे तो ये थ्री जो नीचे होगा ऊपर चला जाएगा, तो जो आपका रेजिस्टेंस होगा वो कितना हो जाएगा फिर? नाइन टाइम्स हो जाएगा। क्लियर? नेक्स्ट है आपका the danger signal are red while the eyes is more sensitive to yellow because. क्यों? क्योंकि जो वेवलेंथ होती है रेड लाइट की वो सबसे ज़्यादा होती है, इसीलिए हम जो सिग्नल्स होते हैं उनमें रेड लाइट का यूज़ करते हैं। क्लियर?
और जो रेड कलर होता है वेवलेंथ ज़्यादा होने की वजह से वो डिसिपेशन उसका कम होता है as compare to yellow light. Clear. इसी तरह हम इसकी इसी वजह से हम जो आपकी रेड लाइट होती है उसको हम ज़्यादा दूर से देख सकते हैं। क्लियर। नेक्स्ट है आपका which one of the following atmospheric layer absorb ultraviolet rays of the sun. आप सभी को पता है कि जो आपकी ओजोन लेयर होती है वो सन से जितनी अल्ट्रावायलेट रेज आती हैं उन सभी को क्या करती है, एब्जॉर्ब करती है। क्लियर। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर, और जो आपकी ओजोन लेयर है यहाँ पर ये रही, ये जो आपकी ब्लू कलर की रिंग सी दिख रही है आपको, और जो आपकी ये ओजोन लेयर होती है देखिए आप किसके बाद है ट्रोपोस्फेयर, क्लिक, ठीक, फिर ट्रोपोस्फेयर के बाद आपका ट्रोपोपाउस आ जाता है, फिर क्या आ जाता है स्ट्रेटोस्फेयर, फिर आपका ओजोन लेयर, फिर आपका मेसोस्फेयर, और फिर क्या है आपके आखिर में आइनोस्फेयर। क्लियर। नेक्स्ट है आपका, और हाँ जो आपके जितने भी एरोप्लेन्स होते हैं, यहाँ पे देखिए आप ये एरोप्लेन छपा हुआ है, ये सारे कौन सी लेयर में उड़ते हैं, ये देखिए आप ये कौन सी लेयर है, ये है आपकी स्ट्रेटोस्फेयर। और जो आपके स्पेसक्राफ्ट होते हैं वो कौन सी लेयर में उड़ते हैं, वो उड़ते हैं आपके मेसोस्फेयर। यहाँ देख सकते हैं आप ये जो रीजन है ये वाला, ये स्पेसक्राफ्ट है, ये कौन से रीजन में है, मेसोस्फेयर के अंदर। क्लियर। और जो आपके बैलून्स वगैरह होते हैं, यहाँ देखिए ये बैलून बना हुआ है गर्म गैस वाला, ये सारे कौन से रीजन में उड़ते हैं, कौन सी लेयर में, ये उड़ते हैं आपके ट्रोपोस्फेयर में। क्लियर। नेक्स्ट है आपका in galvanization iron is coated with zinc. तो आपको पता है कि आयरन की गैल्वेनाइजेशन क्यों करते हैं, उसको कोरोजन से बचाने के लिए, जंग से बचाने के लिए, तो उस पर जिंक की कोटिंग की जाती है। The white phosphorus is stored in, हम वाइट फॉस्फोरस को हमेशा वाटर के अंदर स्टोर करके रखते हैं। क्यों? क्योंकि जो आपका वाइट फॉस्फोरस होता है वो रूम टेम्परेचर पे भी फ्लेमेबल होता है, आग पकड़ लेता है, इसलिए हम उसको हमेशा वाटर के अंदर स्टोर करके रखते हैं। नेक्स्ट है आपका chicken pox is caused by. तो चिकन पॉक्स आपकी सबसे पहली बात तो एक वायरस डिसीजेज है। क्लियर। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट कुछ मैंने यहाँ पर लिखी है वायरस जो कि वायरस से डिसीज होती है। क्लियर। तो पहली आपकी इन्फ्लुएंजा, दूसरी रेबीज, फिर आपकी इबोला, और फिर आपकी H I V one and two. Clear. अब यहाँ पे एनिमल रिजर्वियर मतलब कि जो आपके इन्फ्लुएंजा आपको पता वायरस से होता है, तो आपको इन्फ्लुएंजा बर्ड, पिग्स और हॉर्सेस, तो ये जो वायरस होते हैं ये बर्ड, पिग्स और हॉर्सेस पे रहते हैं। ठीक है। एनिमल रिजर्वियर मतलब कि अगर आप इनके नज़दीक जाओगे, एनिमल बर्ड, पिग्स या हॉर्सेस के नज़दीक, तो आपको इन्फ्लुएंजा होने का डर हो सकता है। क्लियर। इसी तरह आपका रेबीज़, आपको पता है रेबीज़ किससे होता है, बैट्स, चमगादड़ से, या फिर डॉग्स, कुत्तों से, या फिर फॉक्स, लोमड़ी से। क्लियर। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका द पेनक्रियाज सीक्रेट्स। तो आपका जो पेनक्रियाज होता है वो इंसुलिन सिक्रेट करता है, और इंसुलिन का काम क्या होता है, बॉडी के ग्लूकोज लेवल को मेंटेन करके रखना। अगर हमारी बॉडी में इंसुलिन बनना कम हो जाता है तो हमें क्या हो जाता है, डायबिटीज़ की बीमारी हो जाती है। क्लियर। और जो आप यहाँ पे देख सकते हो pancreatic juice also break down into fat, यहाँ पर दिखाया गया है सारा डायग्राम में। ये आपका सारा क्या है, पेनक्रियाज है। क्लियर। पहले जैसे मैंने पहले भी डायग्राम में आपको ये दिखाया था, जैसे यहाँ लिखा हुआ है pancreas secrete insulin which break down sugar, जो शुगर को तोड़ता है। क्लियर। नेक्स्ट है आपका DPT vaccine is used for, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर थ्री इंजेक्शन दिखाए गए हैं। D stand for diphtheria, P stand for pertussis and T stand for tetanus. Clear. ये हो गया आपकी डीपीटी की फुल फॉर्म। तो डीपीटी वैक्सीन हमेशा डिप्थीरिया, हुपिंग कफ और टेटनस के लिए दिया जाता है। नेक्स्ट है आपका who invented vaccine for small pox, most important question है। आप ये पिक्चर देख सकते हो, ये पिक्चर है एडवर्ड जेनर का, जिन्होंने फर्स्ट टाइम पहली बार स्मॉल पॉक्स का वैक्सीन इजाद किया था। क्लियर। नेक्स्ट है आपका if the body reject its own cell it is called, most important question है ये भी, जब आपकी बॉडी अपने खुद के ही सेल्स को रिजेक्ट करना शुरू कर दे, क्लियर, तो उस कंडीशन को हमेशा क्या बोलते हैं, ऑटो इम्यूनिटी। नेक्स्ट है आपका the jaundice is a psychological liver disease, it is caused by, आपको पता है जॉन्डिस पीलिया बोलते हैं हम जिसको, तो ये बैक्टीरिया की वजह से होता है पहली बात तो, और सबसे ज़्यादा इफेक्ट, सबसे ज़्यादा नुकसान इस बीमारी में किसको होता है, आपके लिवर को। क्लियर। नेक्स्ट है आपका a scientist associated with antibiotic is, तो आपको पता है कि पहली बार जो एंटीबायोटिक किसने ईजाद की थी वो थे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जो कि एक स्कॉटिश साइंटिस्ट थे, बायोलॉजिस्ट थे, जिन्होंने सन 1923 में लाइसोजाइम जो कि वर्ल्ड की फर्स्ट एंटीबायोटिक सबस्टांस था ईजाद किया था अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। नेक्स्ट है आपका genetically engineered human insulin is prepared by using, आपको पता है कि जो पहले इंसुलिन बनता था वो एनिमल से प्राप्त होता, लाइक सुअर्स, घोड़ों से प्राप्त किया जाता था। तो उसकी वजह से क्या होता था कि कुछ ह्यूमंस को इन्फेक्शंस हो जाता था उस इंसुलिन से। तो अब जेनेटिकली इंजीनियर के द्वारा अब जो आपका इंसुलिन है वो बैक्टीरिया, फंगी, यीस्ट से तैयार किया जाता है। क्लियर। बैक्टीरिया से आपका अब जो इंसुलिन होता है वो बैक्टीरिया से तैयार किया जाता है। नेक्स्ट है आपका the gas responsible for ozone depletion. Clear. तो वे कौन सी गैस हैं जो ओजोन के डिप्लेशन का कारण बनती हैं, जैसे कि आप यहाँ डायग्राम में देखिए। क्लियर। जितने भी आपके क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स होते हैं, हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, जितनी भी आपकी एमिशंस गैसें होती हैं जो कि गाड़ियों से निकलती हैं, और नाइट्रिक ऑक्साइड हो गया और आपकी फ्रेओन्स होगी, ये सभी क्या हैं, सभी सभी के सभी जो कारण हैं, किसका कारण बनते हैं आपका ओजोन के डिप्लेशन का। क्लियर। यहाँ पे देख सकते हैं आप जैसे C C F C, chlorofluorocarbons, hydrochlorofluorocarbons. Clear. So next है आपका what does soda water contain. आप सभी को पता है कि जितने भी आप सोडा पीते हैं, पेप्सी, कोला या थम्स अप जो भी आप पीते हैं, सभी में क्या होता है, carbon dioxide.
PVC is formed by the polymerization of, तो पीवीसी की फुल फॉर्म होती है पॉलीविनाइल क्लोराइड। क्लियर। सो जो विनाइल क्लोराइड का जब हम पॉलीमराइजेशन करते हैं तब हमें पॉलीविनाइल क्लोराइड मिलता है, जैसा कि आप इस रिएक्शन में देख सकते हैं, ये रिएक्शन दिखाई गई है यहाँ पर। तो पॉलीविनाइल क्लोराइड का यूज़ कहाँ कहाँ किया जाता है? ये आपका सभी बिल्डिंग, ट्रांसपोर्ट, पैकेजिंग और इलेक्ट्रॉनिक और इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री में पॉली पीवीसी का यूज़ किया जाता है, पॉलीविनाइल क्लोराइड का। क्लियर। नेक्स्ट है आपका synthetic detergent are more effective in hard water than soaps because, क्योंकि जो आपके सिंथेटिक डिटर्जेंट होते हैं उनमें कैल्शियम और मैग्नीशियम के साल्ट होते हैं जो क्या होते हैं कि हार्ड वाटर में भी आसानी से घुल जाते हैं। क्लियर। तो इसी तरह आपके जो सिंथेटिक डिटर्जेंट होते हैं वो मोर इफेक्टिव होते हैं as compare to soap in hard water. Clear. Next है आपका if the temperature of a patient is 40 degree Celsius what will be the temperature on the Fahrenheit scale. आप सभी टेंथ क्लास में पढ़ चुके हो, पढ़ चुके हो ये सब कि जो आपको अगर डिग्री सेल्सियस से फ़ारेनहाइट में किसी टेम्परेचर को चेंज करना है, अब आप 40 को ही ले लीजिए, तो सबसे पहले हम उसको क्या करते हैं, नाइन बाई फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं। तो आप 40 को नाइन बाई फाइव से मल्टीप्लाई कीजिए, कितना है 72। क्लियर। अब 72 में हम 32 ऐड करेंगे। क्लियर। आप 72 में क्या करेंगे, 32, ये वाला 32 ऐड करेंगे तो कितना आएगा, 104 फ़ारेनहाइट। तो अगर आपको फ़ारेनहाइट से डिग्री सेल्सियस में करना है तो पहले उसमें से 32 घटाइए, फिर उसे फाइव बाई नाइन से मल्टीप्लाई कर दीजिए। और आपको ये भी पता है कि जो दोनों स्केल होते हैं डिग्री सेल्सियस और फ़ारेनहाइट स्केल, वो एक दूसरे को माइनस फोर्टी डिग्री पर क्रॉस करते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस और माइनस फोर्टी डिग्री फ़ारेनहाइट दोनों क्या होते हैं, बराबर होते हैं। क्लियर। नेक्स्ट है आपका translocation of carbohydrated nutrients. Translocation होता है परिवर्तित होना या फिर टूटना। Carbohydrate nutrient usually occurs in which form. आपको पता है कि जो आपका मैक्सिमम कार्बोहाइड्रेट होता है वो माल्टोस के फॉर्म में टूटता है और माल्टोस को हम माल्ट शुगर भी बोलते हैं। क्लियर। ये एक डायसेकेराइड है। डायसेकेराइड मैंने आपको क्या बताया था कि जो दो मोनोसेकेराइड का यूज़ करके बना हो, तो दो शुगर का यूज़ करके बना हो उसे हम डायसेकेराइड बोलते हैं। क्लियर। तो maltose also known as a maltobiose और malt sugar is a disaccharide formed from two unit of glucose joined with an alpha bond formed from a condensation reaction. Clear. Next है आपका which one of the following when dissolved in H2O gives hissing sound. तो जो आपका लाइमस्टोन यानी कि बोलते हैं आप इसको चूना पत्थर बोलते हैं आप इसको हिंदी में, तो जब आप इसको वाटर में डिसॉल्व करते हो, डुबोते हो, तो ये हिसिंग साउंड क्रिएट करता है। क्लियर। और जो इसकी कंपोजिशन होती है लाइमस्टोन की, क्या क्या होता है इसके अंदर, इसके अंदर आपको मिनरल्स होते हैं, इसके कैल्साइट होता है इसके अंदर, इसके अंदर आर्गोनाइट होता है इसके अंदर, और इसके अंदर calcium carbonate C A C three present होता है। क्लियर। सो नेक्स्ट है आपका food is converted into energy in which of the cellular organelle of cell. Clear. आप सभी को पता है कि माइटोकॉन्ड्रिया को हम सेल्स का क्या बोलते हैं, पावर हाउस भी बोलते हैं। क्लियर। सो Mitochondria are known as a power house of the cell. They are originally that act like a digestive system which takes in nutrients, break down them and creates energy rich molecules for the cell. तो ये जो सारी प्रोसेस होती है न्यूट्रिएंट्स का टूटना और उसका एनर्जी में कन्वर्ट होना और फिर उस एनर्जी का आगे ट्रांसफ़र होना, ये किस में होता है सारा? माइटोकॉन्ड्रिया में। Clear. So this biochemical process को हम सेलुलर रेस्पिरेशन भी बोलते हैं। क्लियर। ये जैसा कि आप सभी को डायग्राम में दिखाया गया है, माइटोकॉन्ड्रिया को काट कर दिखाया गया है यहाँ पर। ये जो आपका ब्लू कलर का थ्रेड है ये डीएनए है आपका, राइबोसोम हो गया, matrix, outer membrane. Clear. Next है आपका what is study of inter relationship between living organism and their environment. तो इकोलॉजी होती है जो हमारी, वो होती है study of inter relationship between living organism and their environment. Clear. But जो आपकी बायोलॉजी होती है वो is a natural science concerned with the study of life and living organism including their structure, function, growth, evolution, distribution, identification and taxonomy. ये डिफरेंस होता है इकोलॉजी और बायोलॉजी के स्टडी के बीच में। क्लियर। नेक्स्ट है आपका the Shivasundaram fall is on which river. ठीक है, तो जो आपका शिवसुंदरम फॉल है वो आपका कावेरी नदी पे, कावेरी नदी के ऊपर है जो कि कर्नाटका में है। तो इसमें मैंने लिस्ट डाली है मोस्ट इंपॉर्टेंट इंडिया के रेन फॉल्स की, तो मैं एक दो बता देता हूँ आपको। जैसे कि आपको पता होगा दूध सागर फॉल्स, जैसे कि आपने चेन्नई एक्सप्रेस में देखा होगा, तो ये आपका पड़ता है मंदोवी रिवर गोवा में। क्लियर। मंदोवा और या फिर आप ये भी कह सकते हो कर्नाटका का बॉर्डर पड़ता है वहाँ पर। क्लियर, मंदोवी रिवर गोवा। और जो आपका महात्मा गांधी और जिसको हम जोग या फिर गैरोसप्पा फॉल भी बोलते हैं, जिसे हम इंडिया का हाईएस्ट वाटरफॉल मानते हैं, जिसकी हाइट 255 मीटर है, ये आपका कर्नाटका के अंदर है, जिसकी कौन सी रिवर पर है ये? शारावती रिवर पर। क्लियर। उसी तरह आपका गोकक फॉल्स, गोकक फॉल्स आपका कर्नाटका गोकक इन बेलगाम डिस्ट्रिक्ट के अंदर पड़ता है। क्लियर। उसी तरह आपका वसुंधरा फॉल्स, वसुंधरा फॉल्स आपका है अलकनंदा रिवर, जो कि कहाँ है? उत्तराखंड में। नेक्स्ट है आपका the Chilka lake region lies in between the deltas of which river. आप सभी को पता है कि जो चिल्का ले, लेक रीजन है वो आपका महानदी और गोदावरी नदी के बीच में लाई करता है। तो लेक से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स मैंने यहाँ पर लिखे हैं, जैसे कि आप largest lake in India, largest lake in India आपको पता है सांभर लेक, और सांभर लेक कहाँ है? राजस्थान में। Clear. Shri Harikota island is located in, तो श्री हरिकोटा आइलैंड आपका है पुलिकट लेक। पुलिकट लेक कहाँ पर है?
आंध्र प्रदेश में। Clear. Largest lake in the world, तो largest lake in the world होती है आपकी कैस्पियन सी। क्लियर। और ये कहाँ पर है? Bounded by Iran, Russia, Kazakhstan, clear, Turkmenistan. Clear. और deepest lake in the world Baikal, fresh water, जो कि कहाँ पर है? रशिया में। क्लियर। तो आप जो रह गए हैं वीडियो को पॉज करके आप पढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, when light passes from air into glass it experience change in which thing. तो जब आपकी लाइट एयर से ग्लास के अंदर जाएगी तो हमेशा उसकी जो वेवलेंथ होगी और जो उसकी स्पीड होगी वो वेरी करेगी। क्लियर। नेक्स्ट है आपका, what is the chemical name of tear gas. तो जो आपकी टीयर गैस होती है उसका केमिकल नेम होता है क्लोरो एसिटोफिनोन। नेक्स्ट है आपका sparkling of diamond mirage and looming, shining of air bubble in water and optical fibre are example of. आप सभी को पता है ये सारे के सारे एग्जाम्पल जो यहाँ पर दिए गए हैं कौन से प्रिंसिपल पर बेस हैं? टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पर। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन क्या होता है कि जब भी कोई रेज आपकी इंसिडेंट एंगल, क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा आपका इंसिडेंस एंगल होता है तो वापस वही रे होती है जो आपकी उसी मीडियम में वापस लौट जाती है। यहाँ पर देखते हो तो थर्ड डायग्राम में तो ये रे यहाँ पे टकराई, वापस अपनी मीडियम में लौट गई। क्लियर। तो इसे क्या बोलते हैं? Total internal reflection. Mirror used for shaving, जो आप शेविंग दाढ़ी बनाते हो उसमें जो मिरर यूज करते हो, ठीक है, as a reflector for the headlight, जो गाड़ियों के हेडलाइट होती है उसमें रिफ्लेक्टर होता है, सर्च लाइट होती है जो हमारी, और ऑप्थेल्मोस्कोप जो कि एग्जामिन आई को एग्जामिन करने के लिए यूज़ किया जाता है, प्लस जो नोज़ के डॉक्टर यूज़ करते हैं, और जो सोलर कुकर्स, इन सभी में हम कनकेव मिरर का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है आपका mirror used as a rear view mirror in vehicle. ये हम पढ़ चुके हैं पहले क्वेश्चन कि जो आपकी गाड़ियों में रियर व्यू व्हीकल में कौन सा मिरर यूज़ किया जाता है, कन्वेक्स मिरर का। क्लियर। और सोडियम रिफ्लेक्टर लैंप होते हैं जो हमारे सड़कों पर लगे हुए होते हैं, तो उनमें भी हम किसका यूज़ करते हैं, कन्वेक्स मिरर का। नेक्स्ट है आपका to see his full image in a plane mirror a person require a mirror of at least. Clear. तो यानी कि एक व्यक्ति को अपनी खुद की पूरी हाइट मिरर में देखने के लिए उसे कम से कम उसकी हाइट का हाफ मिरर चाहिए। क्लियर। यदि उसकी हाइट छः फुट है, इसका मतलब उसे तीन फुट लंबा क्या चाहिए, मिरर चाहिए उसकी हाइट को पूरा देखने के लिए मिरर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, a unit use to express the focal power of optical lens. तो ऑप्टिकल लेंस की फोकल पावर को हम डायोप्टर से मापते हैं। Rain water collected from 30 to 40 minute of raining is not suitable for drinking because it is. भाई जो रेन वाटर होता है, बारिश के 30-40 मिनट के बाद अगर पानी को आप इकट्ठा करोगे और उसको पियोगे, आप उसको पी नहीं सकते। क्यों? क्योंकि वो एसिडिक हो जाता है। क्लियर। नेक्स्ट है आपका blood vessel carrying blood from the heart to various part of the body is called. Most important question है ये भी। तो जो आपके आर्टरी होती है उसका क्या काम होता है, वो आपका जो हार्ट, सॉरी आपका जो ब्लड होता है वो हार्ट से आपके बॉडी के जितने पार्ट हैं वहाँ पर सभी को ब्लड पहुँचाती है। आप ये आर्टरी का स्ट्रक्चर देख सकते हैं। नेक्स्ट है आपका the largest gland in the liver, sorry largest gland in the body which is dark red in colour. तो आप सभी को पता है लार्जेस्ट ग्लैंड बॉडी का कौन सा है, लिवर है। क्लियर। तो लिवर की कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो मैंने यहाँ पर लिखे हैं कि जो आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स क्या है कि जो आपका ब्लड होता है जितना बॉडी में, तो लिवर के अंदर हमेशा हमेशा 10% जितना आपका ब्लड है तो उसका 10% हमेशा लिवर के अंदर रहता है, हमेशा। क्लियर। और जो पहला ट्रांसप्लांट हुआ था लिवर का वो हुआ था कनाडा में, डॉक्टर पियर डेलोजे ने 1970 में किया था। क्लियर। तो जो आपका लिवर होता है वो बाइल जूस सीक्रेट करता है। क्लियर। और वो बाइल जूस क्या करता है, वो आपका जो फूड हम खाते हैं उसको डाइजेस्ट करने में हमारी मदद करता है। क्लियर। और लीवर का क्या काम होता है आपका, और जितना भी हम फूड खाते हैं या फिर हम अल्कोहल वगैरह या कोई अन्य चीज़ हम खाते या पीते हैं तो उतने उसमें जितने भी आपके एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, क्लिक, तो उनको सभी को शरीर से बाहर निकालना भी आपके लिवर का काम होता है। क्लियर। सो एक और property, most important fact liver का क्या है, एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट कि जो लिवर होता है हमारी बॉडी का, उसकी सबसे ज़्यादा रीजनरेटिंग पावर होती है। क्लियर। तो इसी की वजह से क्या होता है कि एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को लिवर डिनोट कर सकता है, इसी प्रॉपर्टी की वजह से। क्लियर। चलिए नेक्स्ट है आपका common cold, influenza, chicken pox and measles are caused due to the attack of virus और बैक्टीरिया। ये क्वेश्चन हम पहले पढ़ चुके हैं चिकन पॉक्स वाला, तो आपने क्या पढ़ा था वहां पर, virus. Clear. The different colour of different stars are due to the variation of, तो जो आपको जो स्टार्स दिखते हैं सभी का कलर अलग अलग दिखता है, कोई ज़्यादा ब्लिंक करता है, कोई कम ब्लिंक करता है। क्लियर। किसी का रंग थोड़ा ब्लू होता है, किसी का रंग येलो दिखता है, तो वो किसकी वजह से दिखता है, वो दिखता है आपको टेम्परेचर की वजह से, उस तारे के टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। नेक्स्ट है आपका ginger is a stem and not a root, is it true और फॉल्स। तो जिंजर आपका स्टेम है, तना है, क्यों? क्योंकि इसमें नोड और इंटरनोड प्रेजेंट होते हैं, जैसा आप डायग्राम में देख सकते हो, ये नोड हो गया और ये आपका इंटरनोड। क्लियर। नेक्स्ट है आपका substance produced by micro organism that kill और prevent growth of other micro organism is called antibiotics. Clear. उन्हें क्या बोलते हैं, antibiotic. The heat required to raise the temperature of 1 kilogram of a substance through 1 degree Celsius is called. Clear. तो जो हमें हीट चाहिए होगी एक किलोग्राम वाटर की, उसका टेम्परेचर एक डिग्री बढ़ाने के लिए, तो उसको क्या बोलेंगे हम, स्पेसिफिक हीट। नेक्स्ट है आपका water that does not form leather lather with the soap easily is called. आपको पता है कि जो हार्ड वाटर होता है वो इजीली सोप नहीं क्रिएट कर पाता, सॉरी लेदर नहीं क्रिएट कर पाता सोप के साथ। Clear. So hard water basically होता क्या है, hard water is that a high mineral content. तो हाई वाटर के अंदर जो हाई मिनरल कंटेंट होते हैं किसके, कैल्शियम और मैग्नीशियम कार्बोनेट के। क्लियर, कैल्शियम और मैग्नीशियम कार्बोनेट के। नेक्स्ट है आपका the lines drawn on maps joining the place having same barometric pressure. Clear, तो मैप पे जो लाइन आपके सेम बैरोमेट्रिक प्रेशर रीजन को डिनोट करती है उसे हम आइसोबार बोलते हैं, और जो लाइन आपके कांस्टेंट और इक्वल टेम्परेचर को शो करती है मैप के ऊपर उसे हम आइसोथर्म बोलते हैं। Clear. Oil spreads over the surface of water, why? क्योंकि जो आपका ऑयल होता है उसकी सरफेस टेंशन क्या होती है, वाटर से कम होती है, जिसकी वजह से वो क्या करता है, हमेशा वाटर के सरफेस पर फ्लोट करता है, तैरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, in high mountainous region bleeding through nose occur because, क्योंकि आप ज़्यादा माउंटेन या फिर हाई डिस्टेंस पे चले जाते हैं, ज़्यादा कोई ज़्यादा ऊंची पहाड़ी पर आप चले जाते हैं, तो वहाँ पर क्या होता है कि नोज से ब्लीडिंग होना शुरू हो जाता है। वो क्यों होता है कि जो the pressure of the blood in the capillaries, clear, is higher than the outside air pressure. यही कारण होता है कि आपकी नाक से खून बहने लगता है ज़्यादा अगर आप किसी पहाड़ी पर ज़्यादा ऊंचाई तक चले जाते हो। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, when cream is separated from milk the density of milk increase और डिक्रीज। तो ध्यान रखना जो आपकी डेंसिटी होगी वो क्या होगी, इंक्रीज होगी जब आप क्या करोगे, मिल्क में से क्रीम को अलग करोगे। नेक्स्ट है आपका, an instrument that measures and record the relative humidity of air, तो उसे क्या बोला जाता है, हाइग्रोमीटर। जैसे कि आप डायग्राम में देख सकते हैं हाइग्रोमीटर का दिखाया गया है डायग्राम। नेक्स्ट है आपका, in order to stay over the same spot on earth, most important question है, a geostationary satellite has to be directly above, मतलब कि सेम स्पॉट पर अर्थ के रहने के लिए एक जियो स्टेशनरी सैटेलाइट को किसके ऊपर चक्कर लगाना चाहिए, तो जो आपका इक्वेटर होता है, तो जो आपका जियो स्टेशनरी सैटेलाइट होता है उसे क्या करना चाहिए, इक्वेटर के चारों ओर चक्कर लगाना चाहिए। जैसे आप देख सकते हो कि जो आपका जियो स्टेशनरी सैटेलाइट होता है वो क्या होता है, is an earth orbiting satellite placed at an altitude of approximately 35,800 kilometre. Clear, या फिर कह लो 20,300 miles directly over the equator.
ये इंपॉर्टेंट है, directly over the equator. Clear. यहाँ पे डिफरेंट कंट्री के different different geo stationary satellite दिखाए गए हैं। ये देखिए ये आपका इक्वेटर है और इक्वेटर के ओवर में जैसे ये आ गया आपका गोज यूएसए का है, गोज डब्ल्यू बी यूएसए का है, जीएमएस जापान का है और ये इनसेट इंडिया का है और ये मेटोसेट कहाँ का है, ईएसए। क्लियर। तो नेक्स्ट है आपका photosynthesis take place maximum in red colour and minimum in. तो जो आपका फोटोसिंथेसिस होता है वो मैक्सिमम तो रेड कलर में होता है और जो सबसे कम होता है वो आपका वियोलेट कलर में होता है। Which variety of glass is used for the manufacturing of optical glasses? तो फ्लिंट ग्लास का आपका यूज किया जाता है ऑप्टिकल ग्लासेस बनाने के लिए। ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट है आपका what is the process in which the loss of water occur in the form of water vapour through the aerial part of plant. देखिए यहाँ पर इस डायग्राम में देखिए जो आपका वाटर होगा वो रूट से जो जड़ें होंगी उनसे अब्जॉर्ब किया जाएगा, अब्जॉर्ब से फिर वो कहाँ जाएगा ट्रांसफर, पत्तियों में। क्लियर। तो जितने पानी की आवश्यकता होगी तो वाटर प्लांट उसको यूज़ करेगा और जो बाकी जो एक्स्ट्रा वाटर होगा तो वो क्या होगा, पत्तियों में से इवेपोरेट हो जाएगा। क्लियर। तो बस इसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, ट्रांसपीरेशन। क्लियर। नेक्स्ट है आपका which branch of science deal with the study of tissue find in the body of organism. तो हिस्टोलॉजी बोलते हैं ऐसी साइंस को हम जी, science deal with the study of the tissue found in body of organism, क्या बोला जाता है उसको, histology. What is the second most common element in the universe? तो सिलिका आपका है second most common element in the universe. So thank you guys watching for video. ये था हमारा सेकंड पार्ट और अभी इसका मैं थर्ड पार्ट जो कि लगभग कंप्लीट हो चुका है मेरा, तो मैं इसको कुछ ही समय में आगे अपलोड कर दूंगा। क्लियर। तो देखिए 1000 क्वेश्चन, नाम नाम के 1000 क्वेश्चन हैं। क्लियर। मैं 1000 तो आपको करवाऊंगा ही, लेकिन साथ में मैं जो आपको ये पिक्चर दे रहा हूँ इसमें भी आप थोड़ा ध्यान से पढ़िए। हर एक पिक्चर में कम से कम 5-6 क्वेश्चन छुपे हुए हैं। क्लियर। तो आप जब इनको थोड़ा ध्यान से पढ़ोगे तो जब ये सीरीज़ खत्म होगी 1000 की, तो तब आप कम से कम भी 2 से तीन ढाई हज़ार क्वेश्चन आराम से तैयार कर चुके होंगे। क्लियर। सो गाइज अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। और फिर हाँ, दोबारा से मैं अपने सभी व्यूवर्स को, दोबारा से मैं आप सभी व्यूवर्स को धन्यवाद देना चाहूँगा 1000 सब्सक्राइबर तक हमें पहुँचाने के लिए। Thank you guys for encouraging us. हम ऐसे ही आपकी समक्ष अच्छे अच्छे वीडियो, ट्रिक्स वाले वीडियो आपकी तरफ पहुंचाते रहेंगे। सो गाइज टेक केयर, मिलता हूं मैं आपको अगली वीडियो में।